Hello friends, welcome back to my channel. मेरे चैनल पे ना ये सवाल कई बार पूछा गया है, बहुत लोगों से इसकी रिक्वेस्ट आई थी कि आप सिलिकॉन मोल्ड को किस तरह से साफ़ रखते हैं और आपके चॉकलेट्स में शाइन कैसे बरकरार रहती है, क्योंकि बार बार चॉकलेट मोल्ड्स यूज़ करने से शाइन निकल जाती है। इस तरह के सवाल मुझे बहुत लोगों ने पूछे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने अपने चॉकलेट मोल्ड जस्ट यूज़ किए, तो उसे किस तरह से मैं साफ़ करती हूँ। इस तरह का स्पॉन्ज मैं लेती हूँ हमेशा ही। मेरा पुराना वाला ख़राब हो गया तो मैं नया वाला दिखा रही हूँ। आप किसी भी तरह का स्पॉन्ज आप यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पर मैंने पानी गर्म करने के लिए रख दिया है। जैसे ही पानी उबलने लग जाएगा, मैं इन पानी गर्म पानी में अपने जो ये चॉकलेट मोल्ड सिलिकॉन के मैंने अभी अभी यूज़ किए वो मैं इसमें डुबो दूंगी। और देखिए फ्रेंड्स, मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी, चॉकलेट्स मोल्ड यूज़ करने के बाद इमीडिएट ही उसे आपको वॉश करना है, अदरवाइज़ उसमें फंगस चढ़ जाता है। स्पेशली बारिश के सीज़न में तो चॉकलेट मोल्ड जल्दी ख़राब हो जाते हैं सिलिकॉन्स के। तो इस तरह से गर्म पानी में उसको डिप कीजिए। एक्चुअली गर्म पानी में डिप करने से ही आपका चॉकलेट जो है वो जल्दी से पिघल जाएगा और ईजिली रिमूव हो जाएगा। उसको दो तीन बार अच्छी तरह से ऊपर नीचे करने के बाद बाहर निकालिए। थोड़े से गर्म पानी में डिप किया हुआ जो आपका स्पॉन्ज होगा उससे ईच एंड एवरी कैविटी, देखिए मैं बाद में और एक बार बता रही हूँ, ईच एंड एवरी कैविटी को आपको इस तरह से साफ कर लेना है। बस ऊपर ऊपर से साफ करेंगे तो आपकी कैविटी क्लीन नहीं होगी। उसमें अगर चॉकलेट बच गया और पानी के ड्रॉप्स बच गए तो वो आपके चॉकलेट्स को ख़राब कर सकते हैं। चॉकलेट की शाइन क्यों नहीं आती, इसका यही मेन रीज़न है। अगर आपकी each and every cavity clean नहीं होगी ना मोल्ड्स की, तो उसमें आप जब नेक्स्ट टाइम चॉकलेट्स बनाओगे, पिछले चॉकलेट्स के कुछ भी पार्टिकल्स उसमें बच गए, पानी के कुछ भी उसमें जो वो वाइट कलर का बच जाता है ना पानी सूखने के बाद, तो वो अगर बच जाए तो आपके चॉकलेट्स में शाइन नहीं आएगी। चॉकलेट में शाइन आने के और भी कई रीज़न है, बट स्पेशली ये मोल्ड्स का मैं बता रही हूँ क्योंकि आज मैं मोल्ड के ऊपर वीडियो बना रही हूँ तो मैं वही बताऊँगी। तो इस तरह से सारे मोल्ड्स को क्लीन करने के बाद और एक थोड़ और एक बार थोड़े गर्म पानी में उसको और एक बार डिप कर लीजिए और वापस उसको उसी स्पॉन्ज से उसका जो एक्सेस वाटर है ना वो क्लीन कर लीजिए। और उसके बाद आप टिश्यू पेपर लेके ना और थोड़े ड्राई तरीके से, मतलब थोड़ा भी पानी उसमें नहीं बचना चाहिए मोल्ड में। ईच एंड एवरी कैविटी जिस तरह से हमने वॉश किया उसी तरह से उसे ड्राई भी करना बहुत ज़रूरी है। पानी के छींटे अगर चॉकलेट मोल्ड में बच जाएंगे, मतलब इस तरह के सिलिकॉन मोल्ड में अगर पानी के छींटे बच गए ना, तो फिर आपके चॉकलेट को शाइन नहीं आती, आपके चॉकलेट्स बहुत ही मैट फिनिशिंग के निकलते हैं। और एक बार ड्राई करने के बाद उसे रूम टेम्परेचर पे अच्छी तरह से ड्राई होने दीजिए। पूरी तरह से ड्राई होने के बाद ही आप नेक्स्ट टाइम उसमें चॉकलेट्स बना दीजिएगा, तो आपके चॉकलेट्स को अच्छी शाइन आएगी और आपके चॉकलेट मोल्ड्स इस तरह से सिलिकॉन के क्लीन हो जाएंगे। तो I think आपको समझ में आ चुका होगा कि किस तरह से मैं इनको क्लीन करती हूँ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।